दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है इंटरनेट कनेक्शन speedtest को लेके। तो किस तरह आप internet speed test कर सकते हैं किसी भी होम वाईफाई या इंटरनेट को या किसी भी मोबाइल में इंटरनेट को। तो बहुत ही आसान सा मेथड है, मोबाइल में या विंडोज़ 10 में किस तरह आप speedtest कर सकते हैं, स्पीड को मेजर कर सकते हैं। सबसे पहले आपने क्रोम को ओपन करना है या जो भी आपके पास ब्राउज़र है उसको आपने क्लिक करना है या डबल क्लिक करके ओपन करना है। इसकी सर्च में हमने टाइप करना है speedtest gcore। तो जैसे ही speedtest.gcore करके इंटर के बटन पर प्रेस करेंगे तो इसकी साइट हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगी, यानी कि सर्च साइट। यहाँ पर हमने क्या करना है, फर्स्ट जो जी कोर है इसके ऊपर हमने क्लिक करना है। तो जैसे ही इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो इसकी वेबसाइट हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगी, speedtest. तो यहाँ पर इसका जो सर्वर है वो दुबई से है, यानी कि यूएई से है। रन टेस्ट करेंगे तो जैसे ही हम रन टेस्ट करेंगे तो हमारे पास कुछ कॉन्फ़िगरेशंस हैं जो कि हमें यहाँ पर करनी है। सबसे पहले अगर हम देखें तो यहाँ पर हमारे पास download speed है, upload speed है, पिंग है और यहाँ पर जीटर है। तो इसकी तमाम इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हम मेजर कर सकते हैं। जस्ट हमने रन टेस्ट करना है और हम यहाँ पर देख सकते हैं हमारे होम वाईफाई या ऑफिस वाईफाई की जो स्पीड है वो यहाँ पर हमें क्या रिसीव हो रही है। तो download speed को अगर देखें तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे पास upload speed है, पिंग है, जीटर है। तो हमने जस्ट यहाँ पर कुछ देर वेट करना है तो ये एनालिसिस हो जाएगा। तो जैसे ही ये एनालिसिस होगा तो हमने क्या करना है, अगर हमारी स्पीड कम है तो हमने कुछ सेटिंग करनी है जो कि आप मेरी काफ़ी वीडियो है वहाँ से देख के कर सकते हैं। तो download speed 1.6 है और 3.19 जो है वो upload speed है और पिंग जो है वो 68 है, यानी कि download speed हमारे पास काफ़ी कम आ रही है। तो अब हमने क्या करना है, हमने क्या इसको सेव करना है। तो सेव किस तरह करना है, हमने इसको एक बुक मार्क बना लेना है। तो बुक मार्क किस तरह बनाएंगे, जब भी हमारी स्पीड कम होगी तो हम यहाँ से टेस्ट कर सकते हैं फिर बहुत ही आसानी के साथ। सबसे पहले हमने 3 डॉट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही 3 डॉट पर क्लिक करेंगे, बुक मार्क करेंगे और बुक मार्क दिस टैब इसके ऊपर हमने अप्लाई करना है। तो जैसे ही इसके ऊपर अप्लाई करेंगे, यहाँ पर हमने सिंपल टाइप करना है speedtest. तो जैसे ही speedtest टाइप कर लेंगे तो जैसे ही हम डन के टैब पर क्लिक करेंगे तो बुक मार्क हमारे पास क्रिएट हो जाएगा। तो डन करने के बाद 3 डॉट पर आना है। तो जैसे 3 डॉट पर आएंगे, बुक मार्क पर आएंगे और इस लिस्ट में लेफ्ट साइड पर हमने शो बुक मार्क टूल बार के ऊपर या बार के ऊपर हमने क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ब्राउज़र में हम, अ, speedtest का जो टैब है या बुक मार्क क्रिएट कर चुके हैं। तो इस तरह आप सिंपली अपने ब्राउज़र को ओपन करेंगे और यहाँ पर रन टेस्ट करेंगे। तो जैसे ही हम दोबारा रन टेस्ट करेंगे तो हमारे इंटरनेट की जो स्पीड है वो डिफरेंट होगी एज़ कंपेयर टू प्रीवियस। तो जैसे ही हमने रन टेस्ट किया तो यहाँ पर इसको हम थोड़ा सा स्क्रॉल अप करते हैं।
स्क्रॉल अप करने के बाद यहाँ पर हम देख सकते हैं हमारे जो download speed है वो काफ़ी इंक्रीज हो चुकी है एज़ कंपेयर टू प्रीवियस। तो आप सिंपली यहाँ पर इस तरह speedtest कर सकते हैं। आप किसी भी माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ में या अपने मोबाइल में इसको प्रोसेस कर सकते हैं। बेसिकली तो ये एक वेबसाइट है, आपने वेबसाइट पर जाके एक वेबसाइट ओपन करनी है और रन speedtest करना है, तो आपके पास जो भी एनालिसिस है या जो मेजरमेंट है वो आपके सामने एल्यूमिनेट हो जाएगी। यानी कि download speed आप देख सकते हैं 5.91 है और upload speed अभी मेजर हो रही है। तो यहाँ पर हम चंद सेकंड वेट करेंगे तो 1.82 यानी कि अपलोडिंग स्पीड हमेशा कम होती है और डाउनलोडिंग स्पीड हमेशा ज़्यादा होती है। और पिंग इसी तरह 66 है और 14 जो है वो जीटर है।